ये मिट्टी बचा वोस्टर पर चल नहीं लगेगा स्कूल की किताबें मत पढ़िये गई तो मैं आपसे कह रहा हूँ बिल्कुल नहीं, मैं स्कूल में सई सोचती थी तो मिट्टी के बरबाद होने के समस्या का हल निकाले बिना जलवायू में होने वाले बदलाव का कोई हल नहीं निकाला जा सकता पर अगर हम सब यहीं बैठे रहें और चार मैने तक खाना न मिले तो हमारी मौत दर्दनाख होगी अब हम इसके बार में जानते हैं, हम क्या कर सकते हैं? अगर हमने अभी कोशिश की, तो अगले 10-15 सालों में हम इसे पलट सकते हैं मिट्टी हमारी संपत्ती नहीं है, यह एक विरासत है जो हमें मिली है हमें इसे आने वाली पीडियों तक पहुँचाना होगा तो सद्गुरू मैंने कुछ वीडियो में आपको इसके बार में बोलते सुना है और कुछ लेखों में भी मैंने पढ़ा है, पर उन सबका सार यही है कि सभी लोग जलवायू बदलाव की बाते कर रहे हैं, जो बहुत अच्छा है, जो एक नई चीज है आप कहते हैं कि इन में से कई मुद्धों को सही नीतियों से ठीक क्या जा सकता है पर एक मुद्धा जो ठीक नहीं क्या जा सकता, वो है मिट्टी का कटाओ नहीं, हम मिट्टी के कटाओ की बात नहीं कर रहे हैं, हम मिट्टी के विनाश की बात कर रहे हैं आप सेके रहे हैं और आप बूंद बूंद करके इसमें मिल रहा है अगर आप उपर पहाड पर जाएं और आप में ध्यान देने का धैर हो आप देखेंगे कि पानी बूंद बूंद रिस रहा होगा और ये बूंदें सब ऐसे एक खटा हो रहे हैं ऐसे ही इस पहाड से भी यहां से अगर आप 5 किलो मिटर की आतरा करें तो 4 धराएं हैं, ये 4 धराएं आगे जाकर मिल जाती हैं, और जिसे हम नौयल नदी कहते हैं, ये नौयल नदी आगे जाकर कावेरी में मिलती थी, दुर्भागे से इन दिनों कुछ कस्बों ने उसे रोग दिया है, पर ट्रॉप 65 दिनों तक टिकना और बहना चाहिए, जब तक हमारी मिट्टी जैवे क्या औरग्यानिक रूप से सम्रिद नहीं होगी, ऐसा नहीं होगा, तो मिट्टी के बरबाद होने की समस्या का हल निकाले बिना जलवाईव में होने वाले बदलाव का कोई हल नहीं निकाला जा सकता, हम यहां कैसे पहुंचे सद्गुरू, इसकी शुरुवात कैसे हुई? चार महीने के समय में 32 लाख लोग मारे गए थे, चार महीने के अंदर, देखे जब लोग अकाल में मरते हैं, तो वो युद्ध जैसी स्थिती नहीं होती, कि कोई बाम गिरा और हम सब भाब बन कर उड़ गए, खेर वो अच्छी बात नहीं है, पर ठीक है, कम से कम हम भाब पर अगर हम सब यहां बैठे रहें और चार मेने तक खाना न मिले, तो हम जैसे मरेंगे, उस सबसे भयानक होगा, ठीक है, सबसे भयानक मृत्यू अकाल के दोरान होती है, अभी जादातर लोग कम से कम युवा लोग सोचते हैं, कि अकाल सिर्फ अफरिका में होता है, नहीं कई सबहताएं धवस्त हो गई हैं, जैसे माया सबहता, मेसोपोटामियन सबहता, यहां तक की रोमन शहर भी अकाल के कारण धे गया, तो अकाल क्या है, अकाल यानि किनी कारणों से हम वहां भोजन नहीं उगा पाते, जहां लोगों को भोजन चाहिए, खेर आज हमारे पास एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुँचानी कि अपार्क शमता है, अभी यह हो रहा है, विश्व खादि कारिकरम ने पिछले साल एफरिका में 9 अरब डॉलर मूल लिका भोजन वितरित किया था, इस साल उन्हें 15 अरब की जरूरत है, तो यह और खराब हो रहा है, यह ब अरब भोजन उगाना होगा, अगर ऐसा होना है, तो मिट्टी समरिद होनी चाहिए, हम इस स्थिती में कैसे पहुँचे यही प्रशन है, खेर क्योंकि आकाल पढ़ रहे थे, तो हमने वो तरीके अपनाएं, जिसे आज तकनी की खेती कहा जाता है, या इस देश में हम इसे ह हरित करांती कहते हैं, इस हरित करांती की उस समय बहुत जरूरत थी, क्योंकि वो एक आपात काली न्स्थिती थी, लोग मर रहे थे, सैक्डों लोग, हजारों लोग भोजन के आभाव में मर रहे थे, तो वो आक्रमक रूप से फर्टिलाइजर वगेरा डालने लगे, पहले अब ही आप अच्छा खाना खा रहे हैं और आप ठीक हैं, पर आप कुछ और विटमिन या प्रोटीन वगर आपने सिस्टम में डालें, तो कल सुबह अचानक आप शांदार महसूस करेंगे, ठीक है, यही मिट्टी के साथ हुआ था, पर मान लीजिए, क्योंकि आपको इन गोलियों के लेने से बहुत अच्छा लगा, तो कल आपने खाना खाना बंद कर दिया, आप बस मुठी भर गोलियां खाने लगे, जो कि कई लोग करने लगे हैं, ठीक है, आपको कीमत चुकानी पड़ेगी, यह वही कीमत है, जो आम चुका रहे हैं, तो हम भूल गए हैं कि मिटी की जैविक सामंगरी से ऐसा होता है, देखें अभी, इसे रेद कहते हैं, यह रेद क्यों बन गई है? अगर आप इसमें परयाप जैविक सामंगरी डालेंगे, तो यह मिटी बन जाएगी, अगर आप मिटी से सबी जैविक पदार्त निकाल देंगे, तो वो रेद बन बनते जा रहे हैं, आपने मुंबई से उडान भरी थी है, ना, ठीक है, वहाँ हालत इतनी बुरी नहीं है, पर अगर आप यहाँ कोयमबटूर से दिल्ली के लिए उडान भरें, तो हर पांच मिनट में आप खिड़की से बाहर देखिए, उसके लिए आपको विंडो सीट ले तो आप अश्चिमी घाटक्षेत्र और पूर्वतरक्षेत्र को छोड़ कर देखेंगे, कि लगभग पूरा देश एक भूरे रंग के रेगिस्तान जैसा दिखेगा, ओद्योगी खेती के साथ हमने यही कर दिया है, ओद्योगी खेती का मतलब क्या होता है, हम तो भूली ग अभी आप सबसे अच्छा खाना खा सकते हैं, आप उसे तब तक नहीं पचा सकते हैं, जब तक कि पेट में माइक्रोब बायूम ना हो, सुख्ष्म जीवों या माइक्रोब्स की मदद के बिना आप अपना खाया हुआ भूजन नहीं पचा सकते, आपके शरीर के साथ प्रत तो ये ठीक है, कुछ तो है, चालिस प्रतिशत जैनेटिक सामगरी माता पिता से आई है, बाकि सब सुख्ष्म जीवी हैं, मिट्टी में भी इससे बड़े पैमाने पर ऐसा ही होता है, अगर इन पेड़ों को पोशन प्राप्त करना है, तो ये सीधा मिट्टी से नाइट्र कि इसके सिर्फ थोड़े से ही इससे का अध्यन हुआ है, पर इससे जो कुछ भी प्रकट हुआ है, वो इतना जबर्दस लेंदेन का द्रशे है, ये दुनिया के किसी भी शेहर बाजार से जादा पेचीदा और जटल है, हमेशा यानि पेड हमेशा अधिक पत्ते पैदा करन करना चाहता है, फोटो सिंतेसिस का अर्थ ये है, कि ये हवा से कार्बन कणों को सोखने और उनमें से कार्बन शरकरा बनाने के लिए सूर्य की सदा तूर्जा का उपयोग करना चाहता है, क्योंकि यही वो एक मात्र मुद्रा है, जिससे वो लेंदेन करते हैं, कार्बन शर ठीक है? एक साल तक पत्यों को भाना रहने वे, आप देखेंगे पेड़ मर जाएगा, भले ये अच्छे से जड़े जमा चुका है और उसके पास एक नदी है, वो जीवित नहीं रह पाएगा क्यूंकि ये कार्बन का आदान प्रदान नहीं करेगा, इसके पास कैश नहीं है, इसका ही मतलब है, आपके पास पैसे नहों, तो आपके पास खाने के लिए खाना नहीं होगा, अगर आप पेड़ की फोटो सिंथिस करने के एक शमता चीन लें, तो उसके साथ ऐसा ही होगा, फोटो सिंथिस ब्रहंभांड में हुई सबसे अभूत पूरु चीजों में से ए यानि जब जीवन फूटने लगा तब, क्योंकि तब वो सूरी की साशत उर्जा से शशक्त होने लगे थे, उस समय अरबों साल पहले, समय जो भी हो, तब ऑक्सिजन की मात्रा, बहुत ज्यादा थी, नहीं, वातावरण में ऑक्सिजन की मात्रा दो प्रतिशत से भी कम थी, जी हाँ, आज ये किस प्रतिशत है, स्कूल की किताब में मत पढ़िये, मैं आपको यही तो बता रहा हूँ, बिल्कुल नहीं, मैं स्कूल में सई सोचती थी, पथा नहीं, लोग मुझे इंफ्लुएंसर क्यों कहते हैं, तो ऑक्सिजन दो प्रतिशत से भी कम था, जी 20 प्रतिशत है, इसलिए ये मेरे और आपके जीने के लिए मददगार है, अगर ये 15 प्रतिशत से नीचे चला जाए, तो हमें आने ही रह पाएंगे, ठीक है, तो ये कैसे हो पा रहा है, ये केवल फोटो सिंथिस के कारण हो र रही है, अगर आप केवल धर्ति की सता को देखें, फोटो सिंथिस पहले कितना हो रहा था, मानलीजे, 1000 साल पहले या 500 साल पहले भी, और आज कितना हो रहा है, आज ये काफी कम हो गया है, ठीक है, क्योंकि अभी विश्व की लगभग 71 प्रतिशत भूमी की जुताई की जा तो ये सब केवल जब फसल होता है, तब थोड़ा बहुत फोटो सिंथिस होता है, जब फसल काट ली जाती है, तब वहाँ फोटो सिंथिस नहीं होता है पर सद्गुरू, मुझे याद है आपने कहा था कि जुताई करने से मिटी इसलिए मर रही है, क्योंकि सुक्ष्म जीवों को सूरज की नीचे खुला छोड़ दिया जाता है, और फिर वो नश्ट हो जाता है, पर जुताई नहीं होगी, तो फिर खेती कैसे होगी? देखे खेत को क्या चाहिए, इसकी जरूरतें क्या है, किसी भी हरियाली वाली चीज को बढ़ने के लिए क्या जरूरी है? आप देख रही हैं, यहां के सारे पेड अच्छे से बढ़ रहे हैं, फल फूल रहे हैं, आपको लगता है वो यहां हल जोत रहे हैं? पर फिर किसानों को साल भर फसल कैसे मिलेगी? ठीक है? अगर आप मिट्टी के एक कन को देखें, तो यह स्पंज ऐसा है, यह बस खुल कर पानी को सोख लेता है, जितना पानी, धर्ती की सभी नदिया मिलकर सोखती है, यह उससे 800 प्रतिशत जादा पानी सोख सकता है, यह मिट्टी की ख्षमता है, अभी, पता हैं, हमने बहुत से गलतियां की हैं, एक सबसे बड़ी गलती है, दुनिया के बड़े बांध, आज सयुक्त राज अमेरिका ने वहां के 900 प्रमग बांधों को बंद कर दिया है, क्योंकि उन्हें पता चल गया है कि यह गलत है, पर हम आज भी बांध बना रहे हैं, क्योंकि आबादी क की मांग है, मेरे खेत को पानी चाहिए, आपके खेत को पानी चाहिए, देखे अगर आप मिट्टी में जाविक सामगरी बढ़ा दें, अभी भारत की 62 प्रतिशत भूमी में ये दशमलव 5 प्रतिशत से भी कम है, अगर आप इसे 8 से 10 प्रतिशत तक बढ़ा दें, तो आपक पेड़ों और फसलों को बस इसी चीज की जरूरत होती है। क्या इस से दुनिया को फर्क पड़ेगा? आप कम से कम अपने दातों को दिन में दो बार ब्रश कर पाएंगे. क्योंकि बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि पानी की कमी के वज़र से हम अपने दात नहीं ब्रश कर पाते. मुझे लगता है कि पानी की कमी से ज्यादा ये सिर्फ एक बेकार का बहाना है. नहीं, वो जलवायू बदलाव है. वो जलवायू बदलाव है. सासों की बदवू से ऑक्सिजन की कमी हो रही है. पर साद्गुरू मुझे ये बताईए, आप कहते हैं कि अगर हम हल ना चलाकर प्राकृतिक तरीकों से खेती करते हैं. देखें, इसे वो सब नाम मत दीजे. सरूरी बात ये है कि एक पौधे को क्या चाहिए, कोई भी पौधाओ. अलग-अलग पौधों की थोड़ी बहुत अलग-अलग जरूरते हो सकती हैं, क्योंकि हर पेड असाधारन है. देखें, हम कहते हैं, पेड़ों की ये प्रजाती जो यहां है, अगर आप इसके ठीक नीचे की मिट्टी का ध्यन करें, तो वहां अर्बों तरह के सोक्ष्ण जीवी होंगे, जो सारे के सारे वहां केंद्रित हैं, पर अगर आप दूसरी प्रजाती ढूनें और जड़ तक जाएं, वो प्रजातियां बहुत अलग होंगी. तो मैं कहरा हूँ कि ये सभी एक दूसरे के साथ अपनी जरूरतों के अनुसार अलगलग तरीके से वेभार करते हैं, जो उन्हें जरूरत का सामान मोहिया कराता है. उसी हिसाब से वहाँ एक बाजार चल रहा है, तो कोई सबजी मंडी जाता है, कोई अनाज मंडी जाता है, कोई मचली मंडी जाता है, ये उनकी मर्जी है. ये बहुत पेंचीदा और जटिल है. तो किसी भी पौधे के लिए क्या जरूरी है? आपको ये तै करने की जरूरत नहीं है, आपको बस खाद या ह्यूमस बनाना है ह्यूमस का मतलब है सुख्ष्ण जीवों के पनपने के लिए परियाप जैविक पदार्थ है यहां तक की ह्यूमन शब्द, ह्यूमस शब्द से आया है ठीक है? तो जिसे हम अपना शरीर कह रहे हैं, यह वही मिट्टी है जिस पर हम चलते हैं यह जितनी सम्रिद्ध है, हमारा शरीर भी उतना ही सम्रिद्ध होगा इस वज़े से दुनिया में पोशन की कमी वास्तों में जबरदस्त है यह अभी इतना भयानक है उदारण के लिए अमेरिका में मैं अमेरिका को एक उदारण के रूप में ले रहा हूँ क्योंकि यही वो एक मात्र जगा है जहां अध्यन विस्तरत रूप से हुआ है और वो बहुत प्रभावशाली भी है वो भी एक बात है पर दूसरे देशों में उस तर की खोजबीन नहीं हुई है जे हाँ इन दिनों सलात खाना फैशन हो गया है लोग लेटियूस खा रहे हैं और ये वो ठीक है आएए लेटियूस का एक पता लें बीसमी सदी के शुरुआत में मान लीजे 1920 में इसमें जितना था और आज जितना है वो पिछली सदी के पोशन का केवल 10 प्रतिशत है तो आपको 10 प्रतिशत मिल रहा है आपको केवल 10 प्रतिशत मिल रहा है यानि आपको 10 गुना जादा खाना होगा कैसा करना प्राक्टिकल है अगर आप 1920 में एक संत्रा खाते थे तो 2022 में आपको 8 संत्रे खाने होंगे ताकि वही चीजे मिल सकें देखे इसका असर हो रहा है हर देश में आम तौर पर महामरी है पर भारत में जनसक्या इतनी घनी होने के बाद भी आम तौर पर एक अंट्रोल में है पर भी दुरभागिस से कुछ लोग मर रहे हैं पर आम तौर पर नियंत्रण है बलेही लोगों की अबादी इतनी ज़ादा है आज भी अमेरिका में रोजाना मौते लगभग दो हजार है दुनिया का सबसे अमीर देश दुनिया में उच्च तम स्तर के चिकित सा बुनियादी धांचे के साथ पर कुछ काम नहीं करता लेकिन कई तरह के पोशन उपलब्ध हैं पर पोशन नहीं मिल रहा है एक महत्वपून कारण है कि आप जो भोजन कर रहे हैं उसमें पोशन की कमी है आप खाना खा रहे हैं पर जो चाहिए वो नहीं है ये सब पंप किया हुआ भोजन है ठीक है तो ये कोई rocket science नहीं है अगर आप किसी से भी किसी से भी पूछें शायद बच्चों को भी पता होगा अगर आप किसी डॉक्टर से पूछें विशेशाग है नहीं एक साधारन डॉक्टर से अगर आप उससे पूछें अगर आपको उपरी सांसों की नली के infection का मुकाबला करना है तो आप में vitamin E, A, D, B होना चाहिए B6, B12, आयन, पते, magnesium, zinc आपके भोजन में और शरीर में इन चीजों की जरूरत होती है अगर ये चीजें नहीं हैं तो आप इसके प्रतियती समवेदन शील हो जाते हैं आज अध्यनों से पता चलता है कितने 40% अमेरिके आबादी में vitamin C की कमी है 40% में calcium की कमी है कुछ 37% में magnesium की कमी है 90% में vitamin E की कमी है इसलिए जब कोई portion नहीं होता तो आप बीमारी के प्रति समवेदन शील होते जाते हैं पर कहीं और आफ्रिका में देखें मुझे नहीं लगता कि उन्होंने शहरी केंदरों को छोड़ कर सभी को टीके दिये हैं पर वहां कोई नहीं मर रहे है क्योंकि वो जमीन पर जी रहे हैं इसलिए हमारे प्रतिरोध स्तर नीचे आ रहे हैं हम अधिक से अधिक समवेदन शील होते जाएंगे हम कब तक इसाबादी को केवल टीकों और दवाओं के साथ अंधीन रूप से चलाएंगे ये जीवन चलाने का तरीका नहीं है हमें जीवन को मजबूत करने की जरूरत है इसके उपर अगर कुछ आता है हम दवाई या वैक्सीन या उससे छुटकारा पाने के लिए तो आज लोग सोचते हैं मजबूत का मतलाब है ऐसे बहुत सारी मांस्पेशिया हो ये जीवन की ताकत नहीं है जीवन की ताकत केवल आपके सिस्टम को नुकसान पहुंचाए बिना आपके सिस्टम में होने वाली माइक्रोबियल गतिविधी की समरिद्धी में है खैर लोग ये भी पूछ सकते हैं एक वाइरस भी माइक्रोब है समस्या क्या है अहां अगर हमारे पास दूसरे सभी सोक्षन जीव तैयार हो तो वो उसे समाल लेंगे पर हमारे पास नहीं है तो ये एक समस्या बन गई है सद्गुरू आप जानते हैं कई बार जब बाचीत होती है मिट्टी बचाओ या जलवायो बदलाव के बारे में और मैं सिर्फ अपने दर्शगों की बात कर रही हूँ जो की 13 से 25 साल की उम्रें के बीच है ज्यादा तो लोग एक सवाल मुझसे पूछता है वो है प्राजक्ता ठीक है बड़िया अब हम इस बारे में जानते हैं तो हम क्या कर सकते हैं यानि अगर हम मिट्टी के बारे में बात करते हैं बच्चपन से तो हमें यही सिख आना किसान जमीन पर काम कर रहे हैं और वो जमेदार है और वो जानते हैं कि कैसे देखभाल करनी है उनका मिटी से सीधा संपर्क होता है हम अपने शहरों या कजबों में अपने लापटॉप के सामने या किसी भी दरसे अपने घर पर बैठ कर कुछ ऐसा कैसे करें जो वाकई मददगार हो हम भारती किसानों की बात करते हैं कितने भारती किसानों के पास लापटॉप और वाइफाई कनेक्शन है मुझे नहीं पता आपको क्या लगता है ज्यादा नहीं 55 प्रतिशत आबादी खेती करती है आपको क्या लगता है कि वाकई ऐसे कितने होंगे जादा के पास नहीं होगा, 10-15 प्रतिशत शायद, 20 प्रतिशत जादा से जादा तो उनकी आवाज कौन उठाएगा? वो वही कर रहे हैं जो उन्हें बताया जा रहा है क्योंकि 40-50 साल पहले चीज़ें आचानक बदल गई है और उन्हें अब भी नहीं पता चला है जानी वो 500 किलो डाल देगा तो मैं कह रहा हूँ कि उनके पास उतना ही ग्यान है अब हम उर्वरक या कीट नाशकों या किसी भी चीज़ के खिलाफ नहीं है पर इसे ठीक तरीके से किया जाना चाहिए अभी आप स्वस्थ हैं आप अच्छा खाना खा रही हैं पर हमने आपके खून की जांच की और हमने पाया कि आप में आईरन थोड़ा कम है तो हमने आपको दो महिने के लिए गोली दे दी जिससे आप उसे ठीक कर सकें बस उस थिती के लिए पर अब आप कुछ भी ना खाएं बस वो गोलियां खाएं तो वो काम नहीं करेगा अब यहां स्कूल की बच्ची आया हैं मान लीजे उनके बालों में जू है हमने उनके सिर में थोड़ा सा जहर डाल दिया ठीक है पर या जैसे कि कभी-कभी हम इसे इंटरनेट कहते हैं तो आप हर समय ऐसा नहीं कर सकते कि उन्हें जहर में डुबो कर निकाल लें ठीक है तो मैं कह रहा हूँ कि यह सभी चीजें जैसे कि इनसानों के लिए कंट्रोल की जाती है इन्हें जमीन के लिए भी उसी तरह कंट्रोल करने की जरूरत है क्योंकि मिट्टी ही हमारे जीवन का अधार है अभी हम जमीन को केमिकल से भर रहे हैं और यही नुकसान हो रहा है तो ये युवा क्या कर सकते हैं देखे मानवता के इतिहास में ये पहली बार है कि हम यहां बैट कर पूरी दुनिया से बात कर सकते हैं ठीक है कई महापुरुश आये पर जब उन्होंने बात की तो मुश्किल से दस लोग उन्हें सुन पाए ये पहली बार है जब आपके पास ये सौभाग ये है कि आप वाकई दुनिया से बात कर सकते हैं तो आप कुछ समझदारी की बात क्यूं नहीं करते हैं मैं पूछ रहा हूँ आप कुछ ऐसी बात क्यूं नहीं करते हैं जो आपके जीवन में कल माइने रखेगी क्योंकि दुनिया का हर जिम्मेदार वेग्यानिक साफ तौर पर बता रहा है कि 2045 तक हम 40 प्रतिशद कम भोजन पैदा करेंगे और हमारी आबादी 9 अरब से अधिक होगी क्या ये ऐसी दुनिया है जिसमें आप रहना चाहेंगी मैं अभी 10 साल पहले मर सकता हूँ और जा सकता हूँ ठीक है मैंने अपना जीवन पूरा कर लिया है पर नौजवान क्या वो उस दुनिया में रहना चाहते हैं क्या हम अपने बच्चों को उस दुनिया में छोड़ना चाहते हैं भोजन की कमी कोई मजाक नहीं है जब भोजन की कमी होगी तो आपकी पूरी सभेता नश्ठ हो जाएगी ठीक है कोईमबटूर शहर की कलपना कीजे मान लीजे कि 30-40 प्रतिशाद लोगों के पास खाने के लिए भोजन नहीं है तीन दिन आपको लगता है शहर सभे वैभार को बनाए रखेगा संयुक्त राष्ट्र के कई एजेंसिया भवेशवानी कर रही है कि 2045 तक देश में दरजनों ग्रहयुद होंगे हर जगा खाने के लिए लड़ाई खाने के लिए दंगे होंगे हम नहीं चाहते कि दुनिया उस दिशा में जाए इसे पलटने का अवसर मौजूद है और विशेश रूप से अभी ये जरूरी है क्योंकि इस समय हम ऐसे मोड़ पर हैं कि अगर हम अभी काम करें तो अगले 10-15 वर्षों में हम इसे काफी हद तक बदल सकते हैं पर अगर आप 30-40 सालों तक ऐसा ही चलने देंगे तो जैव विविदिता या बायो डाइवर्सिटी का नुकसान इतना तेजी से हो रहा है कि प्रतिवर्ष औसतन 27,000 सुक्ष्म जीवियों की परजातियां खत्म हो रही हैं हर साल हर साल अगर हम इस गती से चले तो 40 साल में हम ऐसे मुकाम पर पहुँच जाएंगे कि अगर हम मिट्टी को ठीक करना चाहें तो 1.500 से 200 साल लग जाएंगे दुनिया को वहां मध्ध के लिए मैं बस इतना ही कह रहा हूँ और आपके पास अपना फोन उठाने और 100 लोगों तक पहुँचने की शक्ती है कृपया ऐसा करें बस यही करें बात करें आपको कहीं जाकर मिट्टी को ठीक करने की जरूरत नहीं है अभी सबसे जरूरी है पॉलिसी में बदलाओ पॉलिसी क्यों? अभी देखे यह जगा अच्छी है यह जगा हमारे योग किंद्र से जुड़ी हुई है हम यह पक्का करेंगे कि यह जगा ऐसीर है यह योग किंद्र की नीती में लिखा जाएगा 100 साल बाद, 200 साल बाद, चाहे जो कुछ भी हो जाए आप पर कोई भी दबाव हो हम उतना ही निर्मान कर सकते हैं उधारण के लिए अमेरिका में हमारे पास लगबख 20,000 एकर जंगल है टैनेसी में टैनेसी में, जे हम हमने 70 प्रतिशत कंजर्वेशन के लिए प्रतिबद्ध किया है ये वहां की फाउंडेशन के सम्विधान में लिखा गया है हम उस 70 प्रतिशत का उप्योग कभी नहीं करेंगे वो हमेशा जंगल रहेगा केवल 30 प्रतिशत पर हम निर्मान करेंगे ये पैसों का बलिदान है, ठीक है पर आपको ऐसा करने की जरूरत है हम एक संगठन है पर अब सरकारों को ऐसा करने की जरूरत है रास्ट्रों को ऐसा करने की जरूरत है कि आपको नीती बनानी होगी हम भूमी के उप्योग के बारे में भी बात नहीं कर रहे हैं हम सिर्फ इस बारे में बात कर रहे हैं अगर आप किसी भी भूमी पर खृशी कर रहे हैं तो वहां कम से कम 3-6 प्रतिशत जैविक सामगरी होनी चाहिए क्योंकि मिट्टी हमारी संपत्ती नहीं है, ये एक विरासत है जो हमें मिली है हमें इसे आने वाली पीडियों के लिए ऐसे ही पहुंचाना चाहिए वरना हम किस तरह के लोग हैं, बताइए तो ये कुछ ऐसा है जो आप कर सकते हैं आपको ये समझना होगा कि लोगतंतर में नीती बदलाव के लिए केवल दो चीज़े हैं जो सबसे महत्पून हैं आपका वोट और आपकी आवाज माना आप अगर तेरा के हैं तो आपके पास वोट नहीं हैं पर आप आवाज उठा सकते हैं न आपके पास आवाज हैं और वाई फाई मैं यही कह रहा हूँ, वो एक बुलंद आवाज है यानि अगर मैं यहां बैटकर चिला हूँ, तो सिर्फ वहाँ तक आवाज सुनाई देगी लेकिन अगर आप अपने वाई फाई के साथ चिलाएं, तो इसे दुनिया भर में सुना जाएगा तो ऐसा कीजिए, क्योंकि हम कम से कम 3.5 अरब लोगों को जोड़ना चाहते हैं क्योंकि 3.5 अरब लोगों का मतलब है, दुनिया के मतदाताओं का साथ प्रतिशध हमने दुनिया के 730 राजनीतिक दलों को लिखा है क्योंकि हम चाहते हैं कि वो मिट्टी और पर्यावरण को अपने राजनीतिक घोशनापत्र का हिस्सा बने पर ऐसा तब ही होगा जब लोग आवास उठाएंगे क्योंकि लोगों ने अभी तक कुछ भी गहरा नहीं कहा है लोगों ने कोई कमिटमेंट नहीं दिखाया है लोगों ने अपने राश्ट्रों या दुनिया के लबे समय के कल्यान के लिए अपनी प्रतिवधिता व्यक्त नहीं किये केवल कहीं चाय पार्टी में वो ये बातें कर रहे हैं जो कि परयाप नहीं है सौ दिनों तक अपनी आवाज बुलंद करें 21 मार्च से सौ दिन, हर रोज मिट्टी की बात करें कुछ कहें सद्गुरू, मेरा आखरी सवाल क्या हम अभी अपनी जीवन शेली में कोई बदलाव कर सकते हैं? क्योंकि जैसे आपने कहा, मिट्टी खाना बन चाती है, और खाना हम खाते हैं, और यहीं चीज़ें हम पर कई सालों तक असर डालती हैं, क्या कोई ऐसी जीवन शेली का बदलाव है, जो हम अभी कर सकते हैं, और इस पूरी प्रक्रिया में मदद कर सकते हैं? हाँ हैं, ऐसी कई चीज़ें हैं जो आप कर सकते हैं, मैं अभी लोगों से इस बारे में बात भी नहीं कर रहा हूं, क्योंकि छोटी छोटी कुर्बानी भी अगर मांगी जाए, तो लोग ऐसे चिलाते हैं जैसे उनसे कुछ छीना जा रहा है, मैं कह रहा हूं अपनी मर्जी सिजें, बस अपनी आवाज उठाएं, आईए पॉलिसियों को बदलें, हम पिछले दो सालों से इस पर काम कर रहे हैं, पिछले आठ महीनों में हमने अलग-अलग सरकारों के साथ काम किया है, लगबग हर सरकार और नेता जिससे हमने बातें की हैं, वो सभी छुक हैं, पर ल रक्तिगत संसाधनों या राष्ट के संसाधन, ये हलात हैं, इसके लिए लोगों को बूलना होगा कि हमें लंबी अवधी के निवेश चाहिए, हम इस से गुजरेंगे, तो अभी यही जीवन शैली का बदलाव है, जब वो नीती में बदलाव करते हैं, अगर सरकार को नाइलोन के कपलों के बजाए कुछ सूती, रेशम, लेनिन यानि कुछ जैविक कपलों का उपयोग करें, ये एक साधरन बदलाव है, जिसे आप कर सकते हैं, बढ़िया है, और हमने सुनाए कि एक बाइक की सवारी है, एक रैली जिसमें आप राष्ट्रों, शहरों, के पार जाकर मिट्टी और उसके महत्व के बार में बात करेंगे, कृपया हमें उसके बार में बताएं, ठीक है, हम 21 मार्च को लंदन से शुरू करेंगे, अकेली मोटर साइकल, बस एक, सिर्फ एक मोटर साइकल, बस एक, लंदन से युरोप होते हुए अरब तक, और पूर साल है, इसलिए मैं अपने साथ इंडिया 75 का जंडा भी ले जा रहा हूँ, तो ऐसा किया जा रहा है, और हम इससे संबंदित कुछ और चीज़ें भी करेंगे, फिर हम काविरी पहुँचेंगे, और हम 21 जून को योग केंद्र पहुँचेंगे, जो कि अंतर आश्ट्रिय य जोग दिवस है, जरा देखें कैसे कैलेंडर मेरे लिए विवस्थे थे, ये बहुत बढ़िया है, और हाँ, 5 जून 75 दिन बाद जब मैं दिल्ली पहुँचूंगा, उस दिन विश्व परयावरण दिवस है, और जिस दिन में शुरू करूँगा, 21 मार्च को विश्व वन जिस दिवस है, ये कैसा है, ये भगवान का प्लान है, पर सद्गुरू आप से बात करके हमेशा अच्छा लगता है, तो इन देशों से गुजरते हुए हमें ये समझना चाहिए, कि जब परयावरण की बात होती है, तब कोई राष्ट नहीं होता, धर्ती और धर्ती पर सैंसी चीजे हैं, जो आपने अपने दिमाग में बनाई है, यहां मिट्टी में बस जीवन और जीवन है, जीवन के लिए कोई सीमा नहीं होती, इसलिए इसे कई तरीके से बताने की कोशिश की जा रही है, और सबसे बढ़कर हम कई राष्ट्रा ध्रक्षों, परयावरण मं देंगे और एक बड़ा दस्तावेज है, जो की कंप्यूटर पर देखा जा सकता है, यह सभी के देखने के लिए उपलब्ध होगा, यह दस्तावेज क्या है, उसमें सैकडों ऐसे तरीके हैं, जिनसे आप मिट्टी में फिर से जान फूंक सकते हैं, यह तरीके आप जैसे च चाहे कुछ भी हो जाए, अगर आप एक जबर्दस विचार भी प्रस्तुत करें, तो भी चीजें तभी बदलेंगी, जब वो विचार मौझूदा परंपरा के साथ तालमेल में हो, तो इन सभी को देखते हुए हमने सैकडों तरीके अपनाए हैं, जिनसे आप आसान बदला धन्यवाद, आपके समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और धन्यवाद मत कहिए, कहिए आईए इसे संभव बनाएं, आईए इसे कर दिखाएं, इस पीड़ी में अगर हमने ऐसा नहीं किया, तो हमें पच्टाना पड़ेगा, ओके, तो ये, वाउ, ये दो मिनिट की त जो करना भी चाहिए, धन्यवाद सद्गुरू, बहुत बहुत धन्यवाद, आप से बात करना अच्छा रहा है, ये मिट्टी बचा पोस्टर पा अच्छा नहीं लगेगा, अरे ये अच्छा है, प्राजकता मिट्टी को लेकर कितनी भावुक है, नहीं, जब मैं मिट्टी के बात करता हूं, तो मेरी आँखें भी नम हो जाती है, तो आप भी ऐसा कर रहे हैं, ये अच्छी बात है, यानि कि आप इसके बारे में भावुक हैं, सिर्फ इस बारे में बात नहीं कर रहे हैं, आपका दिल मिट्टी के लिए धड़कना चाहिए झाल opens लोगल ऑीक, तो मेरी बात करीज़का थस्याँ, यानि वप लिड़किताज हैं, झाल रहे हैं, यानि को के बात धुक है, तो में रहे हैं झाल जाल ऑशीज方 हैं, उ सल भी हो ही ऐनल, पिपकाना चαबस्ते।